Hello everyone, welcome again to learn with Ditiman. आज हम करने वाले हैं क्लास सिक्स का चैप्टर नंबर एट के क्वेश्चन आंसर। चैप्टर का नाम है आजीविका के प्रमुख क्षेत्र। तो ध्यान से क्वेश्चन पढ़ना है, उसका आंसर देने की कोशिश करना है यदि आपने चैप्टर को अच्छे से रीड कर लिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। रबी की फसल की बुआई होती है। रबी की फसल की बुआई कब होती है? अक्टूबर नवंबर में होती है। नेक्स्ट देखिए, रबी की फसल की कटाई कब की जाती है? तो रबी की फसल की कटाई होती है मार्च अप्रैल में। अक्टूबर नवंबर सर्दियों में रबी की फसल बोई जाती है और मार्च अप्रैल में काट ली जाती है। प्रमुख रबी की फसल कौन सी है? प्रमुख रबी की फसल कौन सी है? तो वह है गेहूं, जौ, चना और सरसों। याद रखना है, गेहूं, जौ, चना, सरसों ये क्या है? रबी की फसल है। अगला देखिए, खरीफ की फसल की बुआई कब की जाती है? खरीफ की फसल की बुआई कब की जाती है? तो यह जुलाई अगस्त में की जाती है। खरीफ की प्रमुख फसल कौन सी है? तो वहीं रबी की हमने देखा गेहूं, जौ, चना, सरसों है और खरीफ की है ज्वार, बाजरा, मूंग, कपास, मक्का, चावल, मूंगफली, गन्ना और तिल। ठीक है, तो इनमें से एक ही उठाकर एग्जाम में पूछ लिया जाएगा कि ज्वार, बाजरा, मूंग और जौ इसमें से कौन सी रबी की फसल है? तो वहां आप करेंगे कि जौ एक रबी की फसल है। तो इस तरीके से सभी आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, जायद की फसल की बुआई कब की जाती है? जायद की फसल की बुआई कब की जाती है? तो यह की जाती है मार्च अप्रैल में। तो जैसे ही रबी की फसल की कटाई हो जाती है उसके बाद जायद की फसल की बुआई की जाती है। नेक्स्ट देखिए, प्रमुख जायद की फसल कौन सी है? प्रमुख जायद की फसल कौन सी है? खरबूज, तरबूज, ककड़ी, ये सभी क्या हैं? ये सभी जायद की फसल है। राजस्थान में उत्पादित होने वाला देश सर्वाधिक अनाज कौन सा है? राजस्थान में उत्पादित होने वाला देश का सर्वाधिक अनाज कौन सा है? तो देखिए, हमारे भारत में बाजरा, सरसों, ग्वार सबसे ज्यादा राजस्थान में बोया जाता है। तो यहाँ सबसे ज्यादा उत्पादित होता है बाजरा, सरसों और ग्वार। तो यहाँ बाजरा थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है। अगला देखिए, राजस्थान में जौ चना उत्पादन में देश में किस स्थान पर आता है? तो राजस्थान हमारे जौ चना जो फसल है इनमें सेकंड नंबर पर आता है, दूसरे स्थान पर आता है।
राजस्थान के किस भाग में बाजरा सर्वाधिक उत्पादित होता है? तो सभी जानते हैं इसका आंसर कि बाजरा सबसे ज्यादा पश्चिमी राजस्थान में बोया जाता है। बाजरे को कम पानी चाहिए होता है तो यह मरुस्थलीय राजस्थान में बाजरा सबसे अधिक उत्पादित होता है। दक्षिणी राजस्थान में खाद्यान्न फसलों में मुख्यतः खेती की जाती है। दक्षिणी राजस्थान में खाद्यान्न फसलों में सबसे ज्यादा खेती की जाती है मक्का की। पश्चिमी राजस्थान में सर्वाधिक बाजरा और दक्षिणी राजस्थान में सर्वाधिक मक्का। राज्य में किस जिले में सर्वाधिक गेहूं का उत्पादन होता है? तो सबसे ज्यादा गेहूं का उत्पादन होता है उत्तरी राजस्थान में श्री गंगानगर में। ठीक है, तो अब तीन क्वेश्चन जो कि मैंने अभी अभी आपको बताए हैं कि पश्चिमी राजस्थान में सर्वाधिक बाजरा, उत्तरी राजस्थान जो है वहाँ सर्वाधिक श्री गंगानगर में गेहूं और वहीं दक्षिणी राजस्थान में मक्का बोया जाता है। और राजस्थान में सबसे पहले नंबर पर गेहूं जो है आता है श्री गंगानगर में। ठीक है, जो राजस्थान में प्रथम स्थान रखता है वह है श्री गंगानगर। पश्चिमी राजस्थान से इंदिरा गांधी नहर से कितनी हेक्टेयर भूमि की सिंचाई होती है? पश्चिमी राजस्थान से इंदिरा गांधी नहर से कितनी हेक्टेयर की भूमि की सिंचाई होती है? तो यहाँ पर इंदिरा गांधी नहर से सत्रह दशमलव पाँच हेक्टेयर भूमि की सिंचाई होती है। राजस्थान में कुल बोई जाने वाली फसल में से कितना प्रतिशत फसल हेतु सिंचाई की सुविधा उपलब्ध है? राजस्थान में कुल बोई जाने वाली जितनी फसल है उसमें से कितना प्रतिशत फसल सिंचाई की सुविधा हेतु उपलब्ध है? तो देखिए यहाँ 35 प्रतिशत फसल जो हेतु सिंचाई की सुविधा उपलब्ध है। राजस्थान में सर्वाधिक सिंचाई किससे होती है? तो सबसे ज्यादा सिंचाई यहाँ पर कुएं से होती है, ट्यूबवेल से होती है छियासठ परसेंट। ठीक है, तो राजस्थान में सर्वाधिक सिंचाई किससे होती है? कुएं और ट्यूबवेल से। राजस्थान में नहरों से कितना प्रतिशत सिंचाई होती है? तो कुएं और ट्यूबवेल से छियासठ प्रतिशत सिंचाई होती है, वहीं पर तैंतीस प्रतिशत लगभग उसका आधा नहरों से सिंचाई होती है। राजस्थान में सबसे कम सिंचाई किन साधनों से होती है? तो सबसे ज्यादा कुएं और ट्यूबवेल से और सबसे कम तालाब से। पशुपालन की दृष्टि से राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? पशुपालन की दृष्टि से राजस्थान में राजस्थान का देश में स्थान है दूसरा। नेक्स्ट देखिए, भारत की कुल पशुधन का कितना प्रतिशत राजस्थान में पाया जाता है? तो इसका सही आंसर है ग्यारह दशमलव दो सात प्रतिशत। नेक्स्ट देखिए, बीसवीं पशु गणना 2019 के अनुसार किन पशुओं की संख्या में कमी आई है? तो यहाँ पर ऊंट, गधे इनकी सर्वाधिक संख्या में कमी आई है और इसके अलावा भेड़ बकरी की संख्या में भी कमी आई है, लेकिन सर्वाधिक कमी जो है वह ऊंट और गधों में आई है।
राजस्थान में कितने प्रकार के खनिज पाए जाते हैं? तो यहाँ पर लगभग 67 सतासठ प्रकार के खनिज पाए जाते हैं। राजस्थान में पाया जाने वाला सर्वाधिक खनिज कौन सा है? तो सर्वाधिक खनिज कौन सा है? यहाँ सबसे ज्यादा रॉक फॉस्फेट जो है पाया जाता है। कौन सा खनिजों में राजस्थान एकाधिकार रखता है? तो किन किन खनिजों में राजस्थान जो है एकाधिकार रखता है? सीसा, जस्ता, जिप्सम, चांदी और संगमरमर, इन पर राजस्थान का एकाधिकार है। तो हमारे इस चैप्टर में 23 क्वेश्चन ही निकल कर आए हैं और ये सभी 23 क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आपको इनको अच्छे से याद करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर नंबर 9 के साथ। Thank you.